Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में जो आपका Bihar STET का 9 सितंबर का पेपर फर्स्ट हो गया दोस्तों, 9 सितंबर पेपर फर्स्ट में पूछे गए सभी क्वेश्चंस इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और जो भी हमारे नए बच्चे हैं, जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें।
शिक्षा में प्रमुख व्यवहार है। आंसर हो जाएगा विद्यार्थी के विचारों एवं योगदान का अनुप्रयोग। एक शिक्षक का मुख्य कार्य है, एक शिक्षक का मुख्य कार्य है समस्या समाधान विधि समझाना। तीसरा क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी विधि शिक्षार्थी केंद्रित है? समूह चर्चा विधि शिक्षार्थी केंद्रित है। देखिए चौथा क्वेश्चन पूछा गया था कि अभिवृत्ति का विकास तथा प्रशंसा निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में आता है? किस क्षेत्र में आता है? आंसर हो जाएगा इनमें से ये सभी, संज्ञानात्मक विकास, भावात्मक विकास, मनोगामक विकास, तीन हो जाएंगे इनमें से सभी। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पांचवा क्वेश्चन क्या है? थॉर्नडाइक के अनुसार अधिगम की प्रयत्न और भूल विधि को किस रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है? तो थॉर्नडाइक के अनुसार अधिगम की प्रयत्न और भूल विधि को संबंध सहकारी अधिगम का सिद्धांत के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन, मुख्यतः प्रभावी अध्यापन किसका प्रकार है? मुख्यतः मुख्यतः प्रभावी अध्यापन अध्यापन के प्रति अध्यापक की सकारात्मक अभिवृत्ति का प्रकार है। संज्ञानात्मक चिंतन है, तो संज्ञानात्मक चिंतन है क्षैतिज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा सतत एवं व्यापक मूल्यांकन का उद्देश्य है? बच्चों में शैक्षिक श्रेष्ठता का प्रोत्साहन सतत एवं व्यापक मूल्यांकन का उद्देश्य है। नौवां क्वेश्चन देखिए, मनोवैज्ञानिक विचारधारा में आधुनिक शिक्षण विधि बच्चों को किस रूप में देखी जाने पर बल देती है? मनोवैज्ञानिक विचारधारा में आधुनिक शिक्षण विधि बच्चों को कोरी स्लेट रूप में देखी जाने पर बल देती है। अगला क्वेश्चन देखिए, सत्य शिक्षण का सिद्धांत कुछ भी पढ़ाया नहीं जा सकता दिया है, ये दिया है स्वामी दयानंद ने। ग्यारहवां क्वेश्चन, एक प्रभावी शिक्षक वह है जो अपने विद्यार्थियों को स्वयं सीखने में सहायता करता है। दिवा स्वप्न नामक पुस्तक के लेखक हैं, तो दिवा स्वप्न नामक पुस्तक के लेखक हैं गिजुभाई वधेका। तेरहवां क्वेश्चन, समस्यात्मक बालक सामान्यतः वे होते हैं जो इतना समझाने वाली समस्या से जुड़े हों। चौदहवां क्वेश्चन देखिए, शिक्षक प्रशिक्षण के लक्ष्य निर्धारित करने का महत्वपूर्ण पहलू है। शिक्षक प्रशिक्षण के लक्ष्य निर्धारित करने का महत्वपूर्ण पहलू है प्रशिक्षण मॉड्यूल।
अवलोकन अधिगम का सिद्धांत किसने दिया था? तो अवलोकन अधिगम का सिद्धांत पावलोव ने दिया था। बताओ कौन तकनीक का उपयोग किसके अध्ययन के लिए होता है? अंतर वैयक्तिक संबंध। अगला क्वेश्चन, साइनेटिक्स किस वर्ग के बच्चों के प्रबंध के लिए उपयोगी की जाने वाली विधि है? तो साइनेटिक्स मंद बुद्धि बच्चे के प्रबंध के लिए उपयोग की जाने वाली विधि है। अठारहवां क्वेश्चन देखिए, एक शिक्षक सही मापने में तब तक नहीं सिखा सकता जब तक कि वह स्वयं नहीं सीख रहे, यह विचार व्यक्त किया गया है। तो यह विचार व्यक्त किया गया है श्री अरविंद द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिक्षक और विद्यार्थियों के बीच परस्पर संवाद समीपस्थ डॉट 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 जोन का निर्माण करता है, विकृति का निर्माण करता है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किसने माध्यम से पारस्परिक ज्ञान का उपयोग किया जाना चाहिए? किसमें माध्यम से पारस्परिक ज्ञान का उपयोग किया जाना चाहिए? आधुनिक प्रौद्योगिकी द्वारा। सोखना निम्न में से किस पर निर्भर करता है? सोखना सहकर्मी मनोवृत्ति पर निर्भर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दिव्यांग बच्चों के लिए शिक्षा अनिवार्य है क्योंकि क्योंकि यह उनका मौलिक संवैधानिक अधिकार है। तेईसवां क्वेश्चन देखिए क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा एक अध्यापक के लिए मुख्य चुनौती है? अध्यापक के लिए मुख्य चुनौती है अध्यापन को आनंदमय या रुचिकर बनाना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रभावी अधिगम निम्नलिखित में से किस पर सर्वाधिक निर्भर करता है? तो प्रभावी अधिगम विद्यार्थियों के रुचि तथा उनकी भागीदारी पर सर्वाधिक निर्भर करता है। अगला क्वेश्चन, विद्यार्थी शिक्षक के किस गुण को सर्वाधिक पसंद करता है? विद्यार्थी शिक्षक के समय का पाबंद होना, इस गुण को सर्वाधिक पसंद करता है। अगला क्वेश्चन देखिए, ये पूछा गया था कि भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न 2019 में किसे प्रदान किया गया? भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न 2019 में इन सभी को प्रदान किया गया। ऑप्शन जो आपका ये वाला है डी, ये सही हो जाएगा। तो देखिए, प्रणब मुखर्जी, भूपेन हजारिका, नानाजी देशमुख, इन सभी को 2019 का भारत रत्न प्रदान किया गया है। सत्ताईसवां क्वेश्चन देखिए क्या है, निम्न में से वह कौन है वर्तमान में नीति आयोग के उपाध्यक्ष? वर्तमान में नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? अमिताभ कांत। निम्नलिखित में से कौन सा एक हड़प्पा का बंदरगाह है? कौन सा एक हड़प्पा का बंदरगाह है? लोथल। कबड्डी खेल में एक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या होती है, तो कबड्डी खेल में एक पक्ष में खिलाड़ियों की कुल संख्या होती है सात।
अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ का मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में स्थित है। अगला क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस 10 दिसंबर को मनाया जाता है। Thirty two question, the broken wings पुस्तक को निम्न में से किसके द्वारा लिखा गया है? तो द ब्रोकन विंग्स पुस्तक किरण बेदी के द्वारा लिखा गया है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी नदी अरब सागर में गिरती है? कौन सी नदी है जो कि अरब सागर में गिरती है? ब्रह्मपुत्र में गिरती है। भारत में नीति आयोग कब अस्तित्व में आया? तो भारत में नीति आयोग 1 जनवरी 2015 को अस्तित्व में आया। अगला क्वेश्चन, राज्यसभा की सदस्यता के लिए न्यूनतम उम्र सीमा। तो राज्यसभा की सदस्यता के लिए न्यूनतम उम्र सीमा है 30 वर्ष। चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में वास्को डिगामा ने कालीकट के किस हिंदू शासक के समय आया था? चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में वास्को डिगामा कालीकट पर किस हिंदू शासक के समय में आया था? जमोरिन। यहाँ से देखिए आपके मैथ के क्वेश्चन स्टार्ट हो जाते हैं। एक आयत की लंबाई और चौड़ाई 23 मीटर का अंतर है। यदि आयत का परिमाप 206 मीटर तो क्षेत्रफल क्या होगा? 2520 वर्ग मीटर। यह आंसर सही था। 15 वस्तुओं का क्रय मूल्य 10 वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर तो प्रतिशत लाभ 50%। यदि किसी संख्या का दो गुना इस संख्या के तीन बटा पाँच से साठ अधिक हो तो वह संख्या क्या होगी? वह संख्या 60 होगी। अगला क्वेश्चन, छह संख्याओं का औसत 20 है। यदि एक संख्या को हटा लिया जाए तो नया औसत 15 हो तो हटाई गई संख्या ज्ञात करें, तो हटाई गई संख्या 45 होगी। यहाँ से देखिए आपके साइंस से क्वेश्चन पूछे गए हैं, निम्नलिखित में से कौन एक सदिश राशि नहीं है? आयतन, जो कि एक सदिश राशि नहीं है। मानव शरीर का सामान्य तापक्रम होता है, तो मानव शरीर का सामान्य तापक्रम होता है सैंतीस डिग्री सेल्सियस। निम्न में से कौन प्राथमिक रंग है? निम्न में से कौन सा प्राथमिक प्राथमिक रंग है? लाल, हरा और नीला, ये प्राथमिक रंग है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से मार्स गैस किसे कहा जाता है? मार्स गैस किसे कहा जाता है? तो मार्स गैस मीथेन को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया, फोरेक्स सुहागा का रासायनिक सूत्र होता है। तो देखिए फोरेक्स सुहागा का रासायनिक सूत्र होता है K two V O seven ten H two O. अगला क्वेश्चन, निम्नांकित में से कौन सा एक उदाहरण रासायनिक परिवर्तन का नहीं है? रासायनिक परिवर्तन का नहीं है जल में नमक का घुलना। भ्रूण निम्न में से किससे मिलता है? तो भ्रूण बीज से मिलता है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा वसा में घुलनशील विटामिन नहीं है? वसा में घुलनशील विटामिन नहीं है विटामिन बी।